Hello friends, this is Nilopher Neha Khan. तो आज हम बात करेंगे CDP के CHAPTER 7 के बारे में, जिसका नाम है बुद्धि निर्माण एवं बहुआयामी बुद्धि, construction of intelligent and multi dimensional intelligence. ये हमारी चैप्टर वाइज पूरी सीरीज चल रही है, जिसमें मेरा पर्पस यही है कि आपको इजी वे में कॉन्सेप्ट समझ आ जाए। और आपको मेरा यही पर्पस रहता है ना कि चैप्टर वाइज करने से ये फ़ायदा होता है ना कि हमें इंटर रिलेशनशिप पता चल जाता है और हमें ये चीज़ें पता चलती रहती हैं कि कौन कौन से चैप्टर किस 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 तरीके से यूज़ हो रहे हैं और किस किस तरीके से क्वेश्चंस पुट अप होते हैं। क्योंकि जब हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो हमें क्वेश्चंस भी समझ में आने लग जाते हैं कि किस तरीके से पूछे जा रहे हैं और किस वे में आ, कौन सा आंसर सही होगा। क्योंकि साइकोलॉजी में हमें सारे आंसर सही लगते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए और हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। क्योंकि सारे जब आंसर सही लगने लग जाते हैं ना, तब सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि कौन सा आंसर टिक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बुद्धि क्या है। बुद्धि शब्द का प्रयोग सामान्यतः हमारे सोचने समझने की शक्ति और किसी भी समस्या का समाधान निकालने की शक्ति या किसी भी कार्य को करने कार्य को हम किस प्रकार करते हैं करते हैं, ये सब हमारी बुद्धि पर ही आधारित होता है। देखिए, intelligence क्या है, मतलब हम कोई कार्य करते हैं उसमें किस तरीके से हमारा बिहेवियर होता है, हम उस कार्य को करने के लिए क्या-क्या तैयारी करते हैं, हम कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं, ठीक है, तो हम उसके लिए एक स्ट्रेटजी मेंटेन करते हैं। तो वो स्ट्रेटजी कैसे मेंटेन करते हैं, अपने माइंड के अकॉर्डिंग ही करते हैं ना, अपनी बुद्धि के अकॉर्डिंग। ऐसा तो है नहीं कि कोई बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है लेकिन वो उसकी स्ट्रेटजी अच्छी नहीं होगी, ऐसा हो ही नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि उसकी बुद्धि उसी तरीके से बनी हुई है, ठीक है। तो बुद्धि क्या है कि हमारे सोचने समझने की शक्ति और हम किसी कार्य को करने में कितने सक्षम हैं, किस तरीके से करते हैं, ये सारी चीज़ें क्या कौन बताता है हमें, बुद्धि। अच्छा, बुद्धि की कई परिभाषाएं भी हैं, ठीक है। क्यों और इसकी परिभाषाएं मैं इसलिए करा रही हूँ क्योंकि कई बार हमारे क्वेश्चंस डायरेक्टली परिभाषाओं से ही पुटअप हो जाते हैं। एलन टर्मन, बुद्धि अमूर्त विचारों के संदर्भ में सोचने की योग्यता है। अमूर्त मतलब जो कि हमारे सामने ना हो, ठीक है, जो हाँ इनविजिबल, इस टाइप के। थॉर्नडाइक के अनुसार सत्य या तथ्य के दृष्टिकोण से उत्तम प्रतिक्रियाओं की शक्ति ही buddhi है। अब देखिए, थॉर्नडाइक का कहने का तात्पर्य है कि कि हम सत्य और तथ्य मतलब फैक्ट और जो रियलिटी है उसमें जो हम प्रतिक्रियाएं करते हैं वही buddhi है। मतलब हम किस तरीके से उस सिचुएशन को हैंडल करते हैं यही buddhi है थॉर्नडाइक के अकॉर्डिंग। वुडवर्थ, buddhi कार्य करने की एक विधि है। अब ये भी यही बोल रहे हैं। देखिए, सबने इस तरीके से ही बोला है कि हम जो कार्य करते हैं वही हम हमारे कार्य करने का या फिर हमें किसी भी समस्या का समाधान निकालने का निकालने का तरीका हमारा, हम किसी को कैसे कौन कैसे कार्य करते हैं, ये सब कौन बताता है हमें? buddhi. ठीक है, तो वुडवर्थ भी यही कहते हैं, buddhi कार्य करने की एक विधि है। अब वुड्रो क्या कहते हैं, buddhi ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है। देखिए, ज्ञान अर्जन कैसे, कि जैसे हमें कोई भी चीज़ हम किस तरीके से कोई कार्य को हैंडल करते हैं तो ये हमें ज्ञान ही तो हो रहा है ना, क्योंकि हम उस सिचुएशन में पहले नहीं थे लेकिन आज है, तो हम पूरा ऑब्जर्व करेंगे चीज़ों को या फिर बिना ऑब्जर्व किए भी चीज़ों को करने लग जाते हैं। तो उसमें क्या है कि हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, तो वो जो सीखी हुई चीज़ होती है वो हमारी buddhi में एक सेटअप हो जाती है, हैं। तो इसी को ही कह रहा है वुड वुड्रो के buddhi ज्ञान अर्जन, मतलब हम ज्ञान आ, हर देखिए जब आप फर्स्ट क्लास में थे तो आपको वन टू टेन तक काउंटिंग आती थी, आज आपको कितनी भी काउंटिंग करवा लो, हम्म तो ये क्या है, एक आपने जो आपका ज्ञान है वो बढ़ता चला गया ना, तो buddhi क्या है, ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है। अब देखिए buddhi के कुछ सिद्धांत हैं। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने buddhi के स्वरूप की व्याख्या करने के लिए buddhi के विभिन्न सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। अब देखिए कई buddhi की एक डेफिनेशन बताने के लिए कि buddhi है क्या, buddhi काम कैसे करती है, इसके लिए कुछ मनोवैज्ञानिक जो थे उन्होंने इसका इसके कुछ सिद्धांत दिए जिन जो उनके हिसाब से लग, उनके हिसाब से है कि buddhi इस तरीके से कार्य करती है या फिर buddhi इस तरीके से कोई भी कार्य करने के लिए सक्षम होती है। तो हमारा पहला सिद्धांत है ek karak sidhant. ek karak sidhant का प्रतिपादन अल्फ्रेड बिने ने किया, लेकिन इस सिद्धांत का समर्थन और इसे आगे बढ़ाने का श्रेय टर्मन और स्टर्न जैसे मनोवैज्ञानिकों को जाता है। और इन मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि buddhi एक अभाज्य इकाई है जो समान सामान्य भाषा में कहें तो इसके अनुसार इनके अनुसार बुद्धि को विभाजित नहीं किया जा सकता। अब देखिए, जो एक कारक सिद्धांत है, इसका प्रतिपादन किने किया, मतलब लाया कौन? अल्फ्रेड बिने। लेकिन इसे आगे ले जाना और इसका जो समर्थन करने का श्रेय जो जाता है वो टर्मन और स्टर्न को जाता है। अब इन दोनों मन, इन, इन मनोवैज्ञानिकों का मानना था कि बुद्धि जो है अभाज्य है, मतलब उसका विभाजन नहीं किया जा सकता, बुद्धि सिर्फ एक ही है, उसे विभाजित नहीं किया जा सकता। इन, इन मनोवैज्ञानिकों का ये मानना था। अब दूसरे कारक दूसरा सिद्धांत पढ़ लेते हैं, द्विकारक सिद्धांत। अब देखिए, द्विकारक सिद्धांत, इस सिद्धांत का प्रतिपादन स्पेयरमैन द्वारा किया गया। इसके अनुसार बुद्धि में दो प्रकार की मानसिक योग्यताओं की आवश्यकता होती है। पहली सामान्य कारक, जिसे हम जनरल फैक्टर कहते हैं, जो मानव में सभी प्रकार की क्रियाओं में विद्यमान होता है, तथा दूसरे विशिष्ट कारक स्पेशल फैक्टर। इस मानसिक योग्यता का संबंध विशिष्ट कार्यों से संबंधित होता है। अब देखिए, जो ये स्पेयरमैन ने जो इसका प्रतिपादन किया तो उन्होंने इसे दो फैक्टर्स में बांटा, दो कारकों में बांटा। पहला था जर्नल फैक्टर, जिसे हम कई बार जी फैक्टर कहते हैं, ठीक है। तो आप जी फैक्टर क्वेश्चंस पुट ऑफ हो जाते हैं कि जो स्पेयरमैन थे उनका ये जी फैक्टर किस तरह की बुद्धि के लिए या किस तरीके की कार्य करने के लिए होता है। तो सामान्य ये सभी मनुष्य में समान रूप से पाया जाता है और हर किसी कार्य में विद्यमान होता है, मतलब हर कोई जो भी कोई कार्य करेगा उसमें जी फैक्टर होगा ही होगा। अब दूसरा जो इन्होंने कहा था एक्स फैक्टर, स्पेशल फैक्टर, ये वाला जो बुद्धि है, इस बुद्धि में इन्होंने कहा, इस कारक में इन्होंने ये कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ किसी स्पेसिफिक कार्य के लिए होंगे, ठीक है। जैसे कि कोई बालक डांस में बहुत अच्छा है तो ये उसके लिए एक स्पेशल फैक्टर है उसकी बुद्धि का, ठीक है। कोई बच्चा चीज़ों को लर्न बहुत जल्दी कर लेता है, हम्म, तो ये उसकी बुद्धि का एक स्पेशल फैक्टर है जो कि हर किसी में एक जैसा नहीं होगा। लेकिन जनरल फैक्टर जो होंगे वो जनरल फैक्टर वो सब में एक प्रकार के होंगे और सब प्रकार की क्रियाओं में बुद्धिमान विद्यमान होंगे, ठीक है। लेकिन जो स्पेशल फैक्टर होंगे वो हर किसी में अलग-अलग होंगे।
अब तीसरा जो हमारा सिद्धांत है यह है bahukarak sidhant. इस सिद्धांत का प्रतिपादक थॉर्नडाइक द्वारा किया गया। इस सिद्धांत में उन्होंने बताया कि कई तत्वों का समूह एक समूह है और प्रत्येक, सॉरी ये मिस्टेक हो गया है, प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यताएं निहित होती हैं। अब देखिए इन्होंने जो बताया, इन्होंने कहा कि बहुकारक मतलब इन्होंने कहा कि बुद्धि में बहुत सारी कारक होते हैं। अभी तक जितने भी हमने, अभी तक जो दो सिद्धांत हमने पढ़े हैं तो उसमें इन्होंने, किसी ने कहा कि बुद्धि अभाज्य है, विभाजित नहीं किया जा सकता। दूसरा जो सिद्धांत हमने पढ़ा उन्होंने कहा कि दो फैक्टर होते हैं स्पेयरमैन के अकॉर्डिंग। लेकिन जो थॉर्नडाइक हैं, थॉर्नडाइक ने ये बात कही कि बुद्धि जो है उसमें बहुत सारे कारक होते हैं और हर एक कारक का अपना एक सूक्ष्म योग्यताएं निहित होती हैं, मतलब कुछ ना कुछ एक स्पेशल, स्पेशल चीज होती है उसके अंदर, हर एक कारक के अंदर, ठीक है। तो इन्होंने कहा एक जो बुद्धि है वो कई सम, कई तत्वों का समूह है और हर जो तत्व होगा उसमें कुछ ना कुछ तरीके की, जैसे किसी में डांस की होंगी, किसी में आ, आ, किसी में सिंगिंग की होगी, किसी में लर्न करने की होगी, है। तो ये क्या है, कुछ ना कुछ तत्व होते ही हैं, योग्यताएं निहित होती ही हैं। और इसमें इन्होंने एक और बात कही कि जब दो तरीके की बुद्धि मिल जाती है, ठीक है, दो तरीके के तत्व मिल जाते हैं, तो वो एक तरीके से स्पेशल फैक्टर हो जाता है जिसमें कि वो इंसान ज़्यादा मजबूत हो जाता है। जैसे स्पेयरमैन ने कहा कि स्पेशल फैक्टर के बारे में कि एक ना एक तरीके का स्पेशल फैक्टर होगा जो उस इंसान की क्वालिटी होगी, ठीक है। यही थॉर्नडाइक का कहना था कि इतने सारे समूह हैं, समूह में जब दो फैक्टर मिल जाएंगे तो वो दो जब मिलेंगे तो उसका वो एक ज़्यादा स्ट्रांग बॉन्ड हो जाएगा, है। तो वो, वो चीज़ इन्होंने कहा कि वो थोड़ा सा ज़्यादा योग्यताएं उस व्यक्ति में स्ट्रांग हो जाएंगी, वो योग्यताएं उस व्यक्ति में ज़्यादा स्ट्रांग होंगी। अब चौथा जो हमारा है वो है समूह तत्व सिद्धांत। इस सिद्धांत का प्रतिपादन थर्स्टन द्वारा किया गया और थर्स्टन प्रारंभिक मानसिक योग्यताओं का परीक्षण करते हुए इस निष्कर्ष पर पहुंचे थे कि कुछ मानसिक क्रियाएं, क्रियाओं में एक प्रमुख तत्व सामान्य रूप से विद्यमान होता है जो उन क्रियाओं के कई ग्रुपों में होते हैं। उनमें उनमें अपना एक प्रमुख तत्व होता है। अब यहाँ पर जैसा थॉर्नडाइक ने ये बात कही कि समूह कई तत्वों का समूह है, ठीक है। अब ये जो थर्स्टन है, थर्स्टन ने एक परीक्षण किया और उस परीक्षण के अकॉर्डिंग इन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि जो मानसिक योग्यताएं होंगी उनमें सामान्य रूप से एक न एक तत्व विद्यमान होगा है, और वो विद्यमान तत्व जो होगा वो उस प्रकार का होगा कि उसकी जो प्रमुख तत्व, प्रमुख योग्यता मानी जाएंगी वो उस प्रकार की होंगी कि उसे, उसे बे, तो उन्होंने ये कहा कि उसमें एक अपना एक प्रमुख तत्व होता है, ठीक है। तो यही योग्यताएं व्यक्ति में विद्यमान रहेंगी। अब तीस, पांचवा जो हमारा सिद्धांत है ये है प्रतिदर्श सिद्धांत। इस सिद्धांत का प्रतिपादन थॉम-, थॉमसन द्वारा किया गया। ये मिस्टेक हो गई है, थॉमसन ही है। थॉमसन मानते हैं कि व्यक्ति का बौद्धिक व्यवहार अनेक स्वतंत्र योग्यताओं पर निर्भर करता है। इन इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि कई स्वतंत्र तत्वों से बनी होती है। अब देखिए, जो थॉमसन थे उन्होंने कहा कि जो बुद्धि होगी ना वो कई प्रकार के स्वतंत्र तत्वों जो कि अपने आप में एक तरीके से संपूर्ण हैं, स्वतंत्र हैं और स्वतंत्र हैं, तो उन तत्वों से बनी होती है और उस कई स्वतंत्र तत्वों से बनी होती है और इन्हीं योग्यताओं पर निर्भर रहती है। व्यवहार जो होगा ना, व्यक्ति का जो व्यवहार होगा वो उन्हीं स्वतंत्र योग्यताओं पर निर्भर रहेगा, जो थॉमसन ने ये कहा। अब जो लास्ट हमारा है सिक्स्थ जो सिद्धांत है ये है बहुआयामी सिद्धांत, जिसे हम मल्टी डायमेंशनल intelligence भी कहते हैं। इस सिद्धांत का प्रतिपादन जेपी गिलफर्ड द्वारा किया गया। इस सिद्धांत को पद पदानुक्रमिक सिद्धांत या त्रिआयामी सिद्धांत भी कहते हैं, जिसमें गिलफर्ड ने किसी भी मानसिक क्रिया या बौद्धिक कार्य को तीन आधारभूत आयामों संक्रिया, सूचना सामग्री, विषय वस्तु या उत्पादन में बांटा। अब देखिए जो गिलफर्ड थे इन्होंने कहा कि जो बुद्धि होगी वो तीन तरीके के तत्वों पर ही निर्भर करेगी, आयामों पर निर्भर करेगी। पहला है संक्रिया, मतलब हम किसी चीज़ पर किस तरीके से क्रिया करते हैं। दूसरी, दूसरा जो है सूचना सामग्री या विषय वस्तु। सूचना सामग्री मतलब उस सिचुएशन के बारे में जो हमें बताती हो, ठीक है, जो हमें बताती हो या फिर हमारे उसके बारे में जो जानकारी देगी। तीसरा जो है उत्पाद। उत्पाद में मतलब कि उससे जो प्राप्त हो रहा है, ठीक है, ये तो इन्होंने इन तीन प्रक्रियाओं में बांटा और कहा कि बुद्धि जो होगी वो इन्हीं ती, तीन आयामों का आधारभूत होगी। अब देखिए इसमें कई बार क्वेश्चन जो पुटअप होते हैं, पहला कि इसके नामों को लेकर, ठीक है, पहला इसका नाम पदानुक्रमिक सिद्धांत भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। दूसरा जो नाम इसे कहा गया है त्रिआयामी सिद्धांत। ये मोस्ट ऑफ द टाइम त्रिआयामी काफ़ी बार यूज होता है। जब मैं भी प्रीवियस ईयर प्रिपेयर कर रही थी तो काफ़ी बार टाइम काफ़ी टाइम मुझे त्रिआयामी सिद्धांत, तो जब ये त्रिआयामी सिद्धांत की बात होती है तो, तो ये पूछ लिया जाता है कि इस, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो हमें ये पता होना चाहिए था कि इसका प्रतिपादन जेपी गिलफोर्ड ने किया, ठीक है। तो इनके नामों के बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए बुद्धि की कुछ विशेषताएं। बुद्धि व्यक्ति की जन्मजात शक्ति होती है। बुद्धि व्यक्ति को अमूर्त चिंतन की योग्यता प्रदान करती है। अब देखिए अमूर्त चिंतन मैंने आपको बता दिया था कि अमूर्त चिंतन क्या होता है, जो चीज़ हमारे सामने ना हो और हम उसके बारे में सोच सकें, ठीक है। बुद्धि पर वंशानुक्रम और वातावरण का प्रभाव पड़ता है। देखिए वंशानुक्रम का भी प्रभाव पड़ेगा, बच्चा जिस फैमिली से बिलोंग करता है उसका प्रभाव बहुत पड़ता है बालक पे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ेगा बालक पर वो पड़ेगा वातावरण, किस माहौल में वो रहता है, कि क्या उसकी आ, क्या उसकी सराउंडिंग्स है, मतलब किस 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 क्या उसके ग्रुप है, कौन किस टाइप के वो ग्रुप में खेलना पसंद करता है, हैं, तो ये सारी चीज़ें उसकी बुद्धि पर असर डालेंगी। बुद्धि का विकास जन्म से किशोरावस्था तक माना जाता है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे लिखने का मेरा बहुत पर, यही पर्पस था कि आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। देखिए जो कुछ मनोवैज्ञानिक है वो मानते हैं कि बुद्धि का विकास जन्म से ही शुरू हो जाता है, लेकिन विकास जो होता है वो जीवन पर्यंत चलता है, लेकिन बुद्धि का जो विकास होता है वो किशोरावस्था तक समाप्त हो जाता है। मतलब बुद्धि जितनी बढ़नी होती है, जितनी इंसान में समझ होती है, वो किशोरावस्था तक पूरी हो जाती है। अब इस, इसमें आपको कई बार कंफ्यूजन ये चीज़ हो जाती होगी कि हम, हमारा सोचने समझने का नज़रिया हर वक्त ही चेंज होता है। हम्म किशोरावस्था के बाद भी होता है, लेकिन ये बात क्यों कही गई कि किशोरावस्था तक ही होगी? तो इस बात को इसलिए कहा गया कि देखिए, किशोरावस्था के बाद हमारे जो एक्सपीरियंस होते हैं वो हमें वहाँ आगे ले जाते हैं, वो हमें सिखाते हैं। लेकिन जो बुद्धि होती है ना, बुद्धि का जो विकास होगा वो सिर्फ और सिर्फ किशोरावस्था तक होगा। कुछ मनोवैज्ञानिक इसे सोलह वर्ष तक मानते हैं, तो कुछ इसे सोलह वर्ष तक मानते हैं, तो कुछ अट्ठारह वर्ष तक मानते हैं। तो इसलिए इसे किशोरावस्था कह दिया गया है, क्योंकि कई मनोवैज्ञानिक अपना अपने अकॉर्डिंग जिन्होंने ये इसकी विशेषताएं बताई, उन्होंने अपने अपने अकॉर्डिंग बताया कि कई मानते हैं कि सोलह वर्ष तक बुद्धि जो होती है वो संपूर्ण हो जाती है, मतलब उसका विकास पूरा हो जाता है, और कई मानते हैं कि अट्ठारह वर्ष तक आते आते बुद्धि का संपूर्ण विकास हो जाता है। ये हमारे वीडियो का पार्ट वन था और इसे मैं यहीं कर, फिनिश करूँगी, क्योंकि अगर इसे मैंने कंटिन्यू किया तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए इसका पार्ट सेकंड मैं कल अपलोड करूँगी। और अगर आपको इन सिद्धांतों में या इसकी विशेषताओं में कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स हमारे लिए काफ़ी मायने रखते हैं। और अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि, और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर अपडेट आप तक पहुंच सके। Thank you.